नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आपसे वेलकम टू माई यूट्यूब्स चैनल MBTW मेकैनिक्स दोस्तों आज फिर एक नए वीडियो बना कर लाया हूँ हैंड़्रेक वाल्ब की किट कैसे डालें जो न्यू मोडल में हैंड़्रेक असेमली आती है दोस्तों ये Tata BS4 में यूज होती है तो शायıyla YouTube में वीडियो होगी तो जुरूर वीडियो को देखिए दोस्तों देखिए दोस्ते हमने पहले हैंडवेक असेमलि को किछ डिस्क्ष्मेंटल किया है और कर रहे हैं देखिए दोस्तों इसकी हम किट डालेंगे इसका हमने किट का नंबर भी स्क्रीन पर दे रखा है तो आप कहीं से भी इस किट को मगवा सकते हैं यह टाटा बीएस फोर की गाड़ी में डलती है यह देखिए दोस्तों मैंने फस्ट टाइम किट खौली तो मुझे मालूब नहीं था कि इसमें जो बालब होता है उसको कैसे हम खौलें इसलिए मैं वीडियो बनाना जुरूरी समझा इसमें जो चूडियां होती है थ्रैड बनी होती है इसको घुमाक कर खोला जाता है यह दे तो हमारे जो नए मेकैनिक भाई हैं प्लीज वीडियो को जरूर देखिए और जाज़ाज़ा शेर कीजिए ताकि सबीस वीडियो का फायदा उठा सके यह देखिए दिसमें चूडियां है इसको हम घुमाक कर जो राइट्स चूडियां है यह देखिए यह ओपन हो गया है अब इसमें जो बालब होता है दोस्तों उसको ओपन करना यह भी मेन मुद्दा था यह देखिए दोस्तों यह जो बालब है यह खराब हो चूका है यह देखिए दोस्तों यह देखिए इसको ओपन करने के लिए थोड़ी परशानी का सामना करना पड़ा फिर बाद मैं यह देखिए दोस्तों इसको जो है घुमाकर खोला जाएगा तभी यह बाल जो है अंदर जो कट गया है इसकी वाद से प्रेश्र लीक हो रहा था गाड़ी में हैंड्रिक सिस्टम का हमने इसकी पूरी किट जो है चेंज करनी है वीडियो पर बने रही है दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लेगे तो प्लीज कमेंट जरूर कीजिए और लाइक शेर और चैनल पर पहली बार है तो जुरूर सस्क्राइब कीजिए देखिए दोस्तों इसमें भी थ्रेड बनी को गुमा कर जो है अधाय थेड से खुल जाए यह दिखिए दोस्तों यह वाल भी है कि खराब हो चुका है हम इसको चेंज करेंगे हुआ है यह हमारी हैंड वेक जो सिस्टेम पूरी तरह से डिस्मेंटल हो जुका हम इसको असेंबल गनी है दिखिए दोसको इसका किट का नंबर है जो भी इसमें कंपने डेलेंगे वह सभी यहां इसकिट में दिये गे हैं कि अब को की किट है यह दोस्तों यह दिखिए वाल कितना खराब हो चुका था कि यह नियू मॉडल में हैंड रिक सिस्टम है दिखिए हम इसकी किट को परो रहे हैं अब दूस्तों मेरे और भी काफी वीडियो हैं जो टाठा की जो किट्स बहिरा डलती हैं जैसे एड रैड में dual valve की kit, air dryer की kit, relay valve की kit, system protection valve की kit, brake actuator की kit, slack adjuster की kit, और भी काफी वीडियोज हैं तो वो आप लोगों ने भी नहीं देखी तो प्लीज ज़रूर विजट कि दिए मेरे चैनल पर MBTW Mechanics में ताकि मैं और अच्छी वीडियो और नएनी वीडियो बनाता रहूं देखी दोस्तों बाल को डालने के बाद इसको कंप्लेटी जो है वो कस्त देना है टाइट कर देना है कर दोस्तों कि इस वीडियो में एक जो उसमें फिटिंग हो रही है वो बता रहा हूं मैं कि वीडियो को स्कीप नहीं करना है अगर स्कीप करोगे तो कहीं नीन पॉइंट जो है वो छूट जाएगा और आप कुट नहीं डाल पाओगे सही से कि झाले में में मोढ़ा और आप कोड़ा रहां पूड़ागे से सब्सक्वाब स्की तो नहीं करोगे सब्सक्ते बताप अज़ागे एक रहा जब हाएगे से घंग कि आप मुझा आप अच्छ नगान आप सिर्ट पिस ने अचिर तो जब आप टो तो इसमें रिंग वोटे और इस बाते हैं इसमें इंडाते हैं कि कौन सा रिंग कहां बैठना है कि इन साल पे आप इसको बठाइए और अपना प्रेट में आजाएगी कि इन साल प्रेट में आपना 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 प्रेट झाल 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 झाल